हेलो वेल्कम बैक स्टुडेंस अपका स्वागत मेरा यूट्यूब चैनल पे बच्चों आज हम लोग वीर बुद्धु भगत के बारे में समझेंगे सिखेंगे उनके लाइप के बारे में जानेंगे चली दू यू नो पहले देख लेते हैं देपीपूल अफ जारकन लिए अपको जानना ना रीड़ अबाओर फ्रीडम फाइटर ऑप जारकन उसी के बारे में हम लोग जानकारी इसमें लेंगे चली यह बुद्धु भगत के बारे में जानकारी है और सेवेंटी फेबरेडी सेवेंटीन नाइटीट तो अचाइल्ड वस बोन इन पूर फैम इसका नाम बुद्धु भगत था आओ उसके पिताजी एक किसान थे प्रकृती को बहुत प्रेम करते थे पहाड़ों और जंगलों में रहा करते थे उनकी प्रकृती से काफी जादा लगाओ था ही यूज तो टेक बाद इन कोयल रिवर कोयल रिवर में वह नहाया करते थे देखे फिर आगे बढ़ते हैं बुद्धु फैमस पास्टाइम वस फेरी आर्चरी और हंटिंग पास्टाइम उनका भी आर्चरी और हंटिंग में रहा है जब बड़े हुए तो सभी अन्याय के खिलाब लड़ाए शुरू कर दिये यूज अगांस बृतिंग रोल इन जमिन्दार वह जमिन्दार और बृतानी जो कानून थे बृतिंग जो रोल थे अंग्रेजों का सासन उसके बिरुदु में थे पीपल से दाट वाइल टेक बा लोग कहते हैं कि एक दिन वो जब स्नान कर रहे थे तो उनमें काफी ज्यादा सक्ती नजर आए काफी अजीब नजर आई realizing that he shot an arrow on a hillock एक hillock पर उन्हें एक तीर चलाया a stream started to follow from the port और उस port से एक stream धारा बहने लगी it is believed that the stream flows even today अरे सब विश्वास किया जाता है कि अभी भी वो फ्लो वो बहना चालू है it is known as बीर पाने और उसे ही बीर पानी कहा जाता है चली बहुत अच्छी जानकारिया मिल रही आपको बुद्धु बगत के बारे में he was very bright skillful and a good leader बहुत अच्छा bright skillful तिमागी तेज दिमागी और बहुत अच्छे लीडर वो थे due to these qualities the pleasures respected him a lot इन के कारण जो गाउं की लोग थे उनने ज्यादा काफी respect देते थे बुद्धु भगत ले the coil revolt against the British coil revolt को भी उनने को जो आंदुलन था उसको लीड करने वाले बुद्धु भगत थे जो अंग्रिजों का खिलाब थे लोकल जमिंदार के भी खिलाब थे और moneylender के भी खिलाब थे he fought bravely against the Britishers Britishers ने अंग्रेजों का खिलाब वो बहुत चलाकी से बहादुरी से लड़ाई की the Britishers fought with guns and pistol but बुद्धु भगत laid his men and fought with axes and arrows बुद्धु भगत अपने सेनिकों के साथ कुल्हाडी और तीरों से लड़ाई कर रहे थे the Britishers surrounded him and his men Britishers उन्हें और उनके आदमियों को सराउंड किया बुद्धु भगत did not want to be killed by his enemy उनकी सोच थी कि वह अपने सत्रों के हांथ नहीं मरें so he sacrificed his life by behaving himself on 14 February 1832 तो उन्हें क्या किया अपने औजार से अपने ही गर्दन को उड़ा लिया काट लिया 14 February 1832 तो यह बहुत अच्छी जानकारी बुद्धु भगत ने आपको बुद्धु भगत के बारे में यहां दी गई so thanks for watching wait for the next video चैनल पर अपने है तो चैनल को जरूर से जरूर subscribe कर ले subscribe करना ना भूले so thanks for watching again